दोस्तों, दिवाली का तिवार आ रहा है और इसी के साथ आप सब ने इसके तियारी जो शोर से शुरू कर दी होगी और दिवाली की शॉपिंग का तो मज़ा ही कुछ और होता है। आपकी इसी काम को असान करने के लिए हम लाए हैं दिवाली पे घर को सजाने से संब्दे समान की वीडियो जो कि 500 रुपे के अंदर आप अमेजन से खरीद सकते हैं। इस अभी जबान के लिस्प मैंने काफी रिसर्च करके तियार की है। इस अभी आइटम्स ऑनलाइन अमेजन पे अवेलेबल हैं जिनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। दिवाली पे लक्ष्मी गरेश पूजन मैठपूर्ण होता है। इसके लिए हमार साल नई मूर्ति खरीदे हैं। अगर आप भी लक्षमी और ग्रपति बगवान की मूर्ती खरीदना चाते हैं, तो यहां लेंस्ट किए गए लक्षमी गडेश की मूर्ति को आप खरीद सकते हैं. यहां पर आप देख रहे हैं गडेश लक्षमी मूर्ती के कुछ और डिजाइंस कि सभी डिजाइंस बहुती सुन्दर और रंग बिरंगे हैं इन मूर्तियों को खरीदने के लिए लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वह कमेंट्स में दे दिया है जिससे आप डारेक्ट लिंक का यूज़ करके इन मूर्तियों को अराम से खरीद सकते हैं दिवाली पे अखंटीब जलाने का अपना ही महत है मानेता है कि अखंटीब जलाने से गर में शुक्षान्ती बनी रहती है और मनुकामना है पूरी होती है साथी साथ इसको जलाने से नर्जनता भी दूर होती है इसलिए हम यहाँ पे अखंटीब के कुछ डिजाइन्स इसमें दिये के चारों बनी शेल के कारण उसमें हवा नहीं आती है जिससे की दिया आराम से जल पाता है यहाँ दिखा रहे हैं अखंटीब के पहुती यूनीक और सुन्दर डिजाइन्स इस सभी डिजाइन्स अमेजन पे उनलाइन अविलेबल है अगर आपको मेरे बताएवे आइटम्स पसंद आ रहे हैं तो मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं दिपागली पे कंडील को सजावत का एहम इस्सा माना जाता है कुछ लोग कंडील को पित्रों की याद में जलाते हैं तथा कुछ लोग ये मानते हैं कि कंडी जलान से घर में मा लक्ष्मी का आगमन होता है और घर में सुक समरदी का महौल बना रहता है यहाँ पर हम दिखा रहे हैं आपको सुन्दर सुन्दर कंडिल के डिजाइन्स यहाँ पर हम दिखा रहे हैं आपको कंडिल के कुछ और डिजाइन्स यह बहुत ही रंग बी रंगी और सुन्दर लगते हैं इनको आप छट पर, एपने мен गेट पर या बालकनी में लगा सकते हैं हम सभी जानते हैं की दिवाली को रौष्णी के तिवार के रूप में माना जाता है इसलिए लोग अपने गरों को अनेको लाइटों और दियों से सजाते हैं इसी में आजकर टी लाइट लांटेंग का फ्रचलन हो गया है, यह बहुत ही सुन्दर लगती हैं, यहाँ पे हम दिखा रहे हैं आपको टी लाइट लांटेंग के कुछ डिजाइन जो की अमेजन पे अविलिबल है, इनको खरीदने के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स म दे दिया है, इन टी लाइट लांटेंग को आप अपने रंगोली के पास अपने लिविंग रूम में और कहीं पे भी सजा सकते हैं, यह बहुत ही सुन्दर रखते हैं, इनको आप हैंगिंग के रूप में भी परदों के पास टांग सकते हैं, दिपावली की पूजा के दोर पंच मुखी दीपक प्रजुलित करने का विशेश मेहतो होता है, पंच मुखी दीपक को बहुत ताकतवर और चमतकारी माना गया है, कहा जाता है कि घर में पंच मुखी दीपक प्रजुलित करने से बगवान जल्द ही प्रसंद होते हैं, यहाँ पे उन दिखा रहे हैं ज़्यादा दूढ़ना ना पड़े और आप डारेक्ली परचेस कर पाएं। दिवाली पे घर को खुशूरत धंग से सजाने के लिए आप टी लाइट होल्डर सेट को अमेजन से कम प्राइस में खरीच सकते हैं। इस होम डेकर प्रड़क्ट को आप रंगोली के पास या उल्ली बोल के पास या टेबल के पास सजा सकते हैं। इनका डिजाइन और लुक बहर स्टाइलिश होता है जिसकी वज़से यूजर से ने काफी पसंद करते हैं। इन की लाइट होल्डर्स के आपको कई सारे कलर आप्शन्स और डिजाइन मिलेंगे जिने आप अपनी पसंद के हिसाब से खरीच सकते हैं। घर की सजावट के लिए यह डेकरेशन आइटम टॉप चॉइस है। खम कीमत में आने वाले कैंडल होल्डर को आप अमेजन से कम प्राइस में खरीच सकते हैं। अगर आप दिवाली के कुछ और डेकरेशन आइटम्स की वीडियो लेखना चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। हम उन आइटम्स को इंक्लूड करके भी वीडियो बनाएंगे। अपने घर को और खुबसूरत और स्टैलिस्ट रुख देने के लिए आप रिफ्लेक्शन वाले टी लाइट होल्डर्स या फिर हैंगिंग टी लाइट होल्डर्स या फिर ये पिंजड़े वाले टी लाइट होल्डर्स खरीच सकते हैं। यह बहुत ही सुन्दर लगते हैं। यहाँ पर हम आपको दिखा रहे हैं टी लाइट होल्डर्स के कुछ और बहुत से अमेजिंग डिजाइन्स। यह सबी डिजाइन्स अमेजन पर ओनलाइन अविलेबल हैं। प्राचीन काल से दिपावली पर हर घर में मिट्टी के दीपक जलाने की प्रमपरा रही है। मिट्टी का दीपक पंच तत्वों का प्रतीक है। मिट्टी और पानी को मिलाकर दीपक बनता है। दीपक जलाने पर अगनी आती है। तथा बिना वायू की आग नहीं जल सकती और मिट्टी के दीपक पर्यावरण को नुकसान भी नहीं फचाते है यहाँ पर हमने आपको दिखाए हैं मिट्टी के दीए के बहुत ही कुपसुरा डिजाइन इसमें पीच वाला डिजाइन जिसमें की बद्टी के लिए एक छोटी सी मिट्टी की डिप्या भी बनी होती है बहुत ही सुन्दर लगता है इससे दिया बहुत देर तक जलता है और इस देखने में भी बहुत सुन्दर लगते हैं यहां आपको दिखा रहे हैं मिट्टी के दिये की कुछ और डिजाइन सबसे पहले डिजाइन में ready to use दिया हैं जो की गाई की गी से भरे हुए हैं यह 45 मिनट तक जलते हैं सेकंड डिजाइन में हम आपको टेरा कोटा के दिये दिखा रहे हैं यह जलने में बहुत ही सुंदर लगते हैं इनको आप paint दौरा और भी सुंदर बना सकते हैं अगर आप मैं में दिये वे लिंक पे जाएंगे तो आपको आपको वहाँ पे टेरा कोटा दिया के बहुत सारे डिजाइन्स दिखेंगे आप उन में से कोई भी डिजाइन का चेहन कर सकते हैं यहां दिखा रहे हैं आपको Decorative Diya's की कुछ डिजाइन्स यह बहुती सुन्दर पेंटेड हैं और इनको जलाने पे बहुती सुन्दर लगते हैं इनको आप रंगोली के पास सजा सकते हैं जिसे रंगोली की सुन्दर्ता और दुगनी हो जाएगी तिवाली पे रंगोली का अपना ही महत हुए रंगोली के खुबसूरत डिजाइन्स घर की में गेट की सुन्दर्ता को चारचान लगा देते हैं इसके लिए आप खरी सकते हैं रंगोली कलर्स ये भी ऑनलाइन अमेजन पर अविलेबल है यहां दिखा रहे हैं आपको उल्ली बोल्स के कुछ डिजाइन्स ये सभी अमेजन पर अविलेबल है जो की 500 से भी कम कीमत में अविलेबल है क्योंकि दिवाली पर दिए जलाने का अपना ही महत है तो दिए कि हम आपको जादा से जादा डिजाइन्स दिखा रहे हैं ताकि आप अपने अनुसार उनका चेहन कर सके ग्याम आपको दिखा रहे हैं मेटल दियाज इसमें स्वास्तिक का डिजाइन और ओम का डिजाइन वाला दिया भी अविलेबल है ग्याम आपको दिखा रहे हैं अमेजन पे बहुती सस्ते में अविलेबल मेटल दियाज के कुछ और डिजाइन्स यहाँ दिखा रहे हैं आपको मेटल दिया की कुछ और डिजाइन्स यह सभी बहुत खुबसूरत हैं और इनको आप Amazon से ओनलाइन ओर करके गर बैटे ही पा सकते हैं यह सभी आइटल्स 500 रुपए से कम में Amazon पर अविलेबल है आजकल सेरैमिक और स्टोन के दियाज भी अविलेबल हैं यह मुझे बहुत ही यूनीक लगे थे इसलिए मैं आपको दिखा रहे हूँ यह भी आप Amazon से ओनलाइन मेरे दियेवे लिंक से खरीद सकते हैं दिवाली पे घर को खुबसूरती के साथ सजाने के लिए आप वाटर सेंसर दियों को Amazon से कम प्राइस में खरीद सकते हैं इन्हें आप रंगोली को सजाने के लिए उप्योग करें यहाँ पे हम आपको दिखा रहे हैं कमल के अकार के यानिकी लोटर सेंसर दियाज इनको आप उल्ली बोल में सजा सकते हैं यह बहुत ही सुन्दर लगते हैं नेक्स्ट आइटम हम आपको दिखा रहे हैं शंखु चक्र दिया शंक और चक्र पगवान विश्नु की शक्ती और देवत के प्रतीक हैं माना जाता है यह मूर्ती शान्ती लाती है इसे अपने घर, लिविंग रूम, योग गक्ष के पास रखें इसके अपुस्तती बहुत अधिक साहकारात्मकता लाती है इनको आप अमेजन से खरीद सकते हैं इनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है नेक्स आइटर मौं आप ले लाए हैं टी लाइट केंडल्स जब हमें टी लाइट होल्डर्स खरीद ली हैं तो हमें टी लाइट केंडल्स भी तो चाहिए इसलिए हम लेकर आए हैं Tea Light Candles इसमें मुखिता आपको दो प्रकार की Tea Light Candles दिख रही हैं जो की Non Scented हैं एक है जिसमें सफेद रंगी हैं तता दुसरी रंग भी रंगी इनको आप Amazon से बहुती सस्ते दाम में खरीच सकते हैं इसका लिंक मैंने description box में तता comments में दे दिया है नेक्स आपको दिखा रहे हैं सेंटेट Tea Light Candles इस सभी चो टी Light Candles मैंने स्क्रीन पे दिखाई हैं इनका लिंक मैंने description box में दे दिया है जिसे आप असानी से खरीद पाएं पूजा की दोरान चलाई जाने वाली धूप और लोबान की कई फायदे हैं इनकी खुश्बुदुएं से वेक्ति के मन को परस्दनता और मानसिक शांती दिमलती है और सकरात्मक उजा का प्रभाव भी बड़ता है यहां दिखा रहे हैं आपको लोबान दानी या धूप दानी के सुन्दर डिजाइन्स यह सभी Amazon पे ओनलाइन अबिलेबर हैं जिनको आप मेरे दिये वे डारेक्ट लिंस पे खरीद सकते हैं यहां हम आपको दिखा रहे हैं लोबान दाने या फिर धूब दाने के कुछ बहुती सुन्दर डिजाइन्स यह थी हमारी दिवारी डेकोरेशन की वीडियो का पार्ट टू अगर आप और भी आइटम्स हमारी वीडियो में देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट में जरूर बताएं हम उसकी भी वीडियो लेकर आएंगे अगर आपको वीडियो पसंद आईए तो अपने फ्रेंड्स और फैमिले के साथ शेयर करें